हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे जानते हैं कि UP assistant teacher and principal recruitment 2021 की vacancy आ चुकी है। तो दोस्तों, हम उसके नोटिफिकेशन को आपको रूबरू कराना चाहते हैं दोस्तों, जिससे आपको कोई भी फॉर्म भरने में, फिलअप करने में कोई भी मिस्टेक ना हो। दोस्तों, हम आपको इसके बारे में सब कुछ पूरी डिटेल बताने वाले हैं कि दोस्तों कितनी फ़ीस लगनी है, कैसी कहाँ कहाँ पे डालना है दोस्तों, कौन कौन सब्जेक्ट आपको चॉइस करना है, क्या रहेगी इसकी क्राइटेरिया, क्या रहेगी पासिंग एरिया। तो दोस्तों ले चलते हैं आपको इसके नोटिफिकेशन पे। दोस्तों, इसका नोटिफिकेशन इशू हुआ था 25 फरवरी 2021 को। इसकी स्टार्टिंग डेट है 3 मार्च। कब से दोस्तों? 3 मार्च से हो चुकी है दोस्तों, और इसकी लास्ट डेट है 17 मार्च। फीस पेमेंट के लिए 17 मार्च लास्ट डेट रखी गई है दोस्तों। तो दो, देखते हैं दोस्तों कि इसकी फ़ीस क्या है। दोस्तों, जनरल ओबीसी के लिए 700 फीस रखी गई है, जबकि एस टी एस सी के लिए 500 और पीएच के लिए यानी विकलांगों के लिए 500 फीस रखी गई है दोस्तों। तो इसके आगे हम आपको ले चलते हैं दोस्तों। कंप्लीट फॉर्म 19 मार्च को हो जाएगा और समथिंग 11 अप्रैल को दोस्तों इसका एग्ज़ाम होने वाला है। एडमिट कार्ड जल्दी आ जाएगा दोस्तों, जैसे ही आपके पूरे फॉर्म फिलअप हो जाएंगे तो I think कि 5 से 6 अप्रैल में एडमिट कार्ड इशू हो जाएंगे। जॉब लोकेशन देखते हैं utterpradesh में दोस्तों। एज की लिमिट सबसे बड़ी होती है दोस्तों, एज मिनिमम कितनी मानी गई है दोस्तों, यानी कि 1 जुलाई 2020 से मिनिमम एज 21 ईयर होना चाहिए, जबकि मैक्सिमम ईयर ट्वेंटी, फोर्टी टू होनी चाहिए। टोटल दोस्तों कितनी पोस्ट हैं? अठारह सौ चौरानवे टोटल पोस्ट रखी गई हैं। तो देखते हैं दो, दोस्तों vacancy detail for UP assistant teacher के लिए। तो पोस्ट नेम क्या है दोस्तों? असिस्टेंट टीचर एंड प्रिंसिपल, दो पोस्ट हैं हमारे पास। तो असिस्टेंट टीचर के लिए दोस्तों कितनी पोस्ट रखी गई हैं? 1504, जबकि प्रिंसिपल के लिए 390 नोट पोस्ट रखी गई हैं। दोस्तों देखते हैं कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या क्या होनी चाहिए। दोस्तों candidate are suggested read full official notification before applying subject wise education. दोस्तों कहा गया है कि देखते हैं दोस्तों कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या क्या होना चाहिए। दोस्तों असिस्टेंट टीचर के लिए हमारे पास 2 ईयर का डीएलएड या बीटीसी पास होना चाहिए। साथ साथ में दोस्तों qualified primary level C TET UP TET examination will be eligible for the this post. किसके लिए दोस्तों? प्राइमरी लेवल का सी टेट या यूपी टेट क्लियर होना चाहिए। दूसरा है candidates having graduation degree in any stream along with 5 year experience. Principal के लिए कितना चाहिए दोस्तों? Graduation degree in in along with 5 year का एक्सपीरियंस भी चाहिए। तो दोस्तों देखते हैं कि इसकी 17 मार्च इसकी लास्ट डेट रहेगी और इसमें क्या क्या हमें रिक्वायरमेंट चाहिए दोस्तों। फोटोग्राफ चाहिए, सिग्नेचर चाहिए, थंब चाहिए, थंबनेल चाहिए, इतने आपको ले जाना पड़ेगा। मोड सिलेक्शन क्या रहेगा दोस्तों? Selection be based written exam के तहत होना है दोस्तों। तो हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो दोस्तों वीडियो अंत तक देखा करें, जिससे आपको संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो। जय हिंद।